नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने कहा है कि 15 दिन में अड़सठ लोगों की हत्या हुई। हम बात करेंगे, जदयू के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar हैं हमारे साथ। नेता प्रतिपक्ष का कहना है कि 15 दिन में अड़सठ लोगों की हत्या हुई है।
कभी उनको आप संज्ञा में बोलते देखे हैं, माने नाउन जिसको कहते हैं, अरे अड़सठ पाँच सौ, अरे संज्ञा में बोलिए ना, नाम बताइए, हम कैसे बताए, केस नंबर बताए, हम बताए ना, सारा डिटेल बताए, उनका भी केस नंबर उनको जानकारी दी अभी मीडिया के माध्यम से। इसलिए इस ढंग से बातें नहीं कर, इसलिए मैंने कहा कि हमारा यूएसपी क्या है, रूल ऑफ लॉ, चाहे जितनी आलोचना कर ले, हमारा कानून का राज, और उनका यूएसपी है फॉल्स प्रोपगंडा, यही अंतर है।
आपने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लेसी सिंह पर जिस तरीके से उन्होंने आरोप लगाया है उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
लेसी सिंह जी पर जो आरोप लगा उसका पुलिस जांच करेगी। जैसे Tejashwi Yadav जी आप पर आरोप लगा था, एक दलित परिवार ने लगाया, जिसमें आप एस सी एस टी एक्ट के भी मुद्दा हैं, अनुसूचित जाति जनजाति अधिनियम के भी तहत भी मामला दर्ज है, तो आपके मामले में पुलिस जांच कर रही है, तो पुलिस की निष्पक्षता पर आप सवाल कैसे उठा रहे हैं? तो आप नहीं जेल चले जाते? अगर राजनीतिक विद्वेष से, आप तो हमारे विरोधी हैं ना भाई, आप तो बेचैन हैं सत्ता प्राप्त करने के लिए, तो अगर आप पर आरोप लगा तो हमारी पुलिस जांच कर रही है ना, निष्पक्षता पर आप सवाल कैसे खड़ा कर देते हैं? अगर ऐसा आपका मापदंड है तो आप भी जेल खाने में रहते, जैसे जिसको आप ज्वाइन कराए छब्बीस फरवरी दो हज़ार बीस को, वो है ना बेऊर जेल के तृतीया, भागलपुर जेल में केंद्रीय कारा में बंद है। ऐसा ऐसा लोग इनके रोल मॉडल हैं राजनीति में।
अच्छा, ये लगातार आप कहते हैं 420 के आरोपी हैं तेजस्वी यादव। आरजेडी ने कहा है कि पटियाला कोर्ट में नीतीश कुमार ने कॉपीराइट को लेकर जुर्माना भरा था।
नहीं नहीं, वो जो बोलते हैं ना वो बेचैनी में बोलते हैं। जब 420 के आरोपी कहते हैं तो परेशान हो जाते हैं। तो एस सी एस टी एक्ट के आरोपी, मर्डर केस के आरोपी, ये सब एफिडेविट में है, ये हम नहीं बोलते हैं, उनके इलेक्शन एफिडेविट में है। अरे माननीय नीतीश कुमार जी को देश और दुनिया ने पुरस्कार से नवाजा है, और आपको यही सौभाग्य मिला राजनीति में कि पटियाला कोर्ट पहुंच गए, कोई होटवार पहुंच गए, इनकी, इसलिए इनके आलोचना का ऐसे मामले पर जब करप्शन का सवाल हो <coughs> चाहे इंटीग्रिटी का सवाल हो, वो नैतिकता ही नहीं है उसमें।
कल समीक्षा बैठक है और इसको आरजेडी भिक्षा बैठक बता रही है।
अरे तो बेचारा क्या भिक्षा ये लोग को लेने का रहा है ना भाई, पद उद के लिए क्या लिख किया है, ये कैसे मकान उकान जमीन उमीन सब हो गया, इतना जमीन उमीन तो ये भिक्षा, राजनीतिक भिक्षा ये लोग का लेने के विशेषज्ञ रहे हैं। और समीक्षा बैठक माननीय मुख्यमंत्री जी, जिसमें इनको भी फोटो वोटो खिंचवाते थे जब बीस महीना रहे थे, तो उस समय क्या कर रहे थे, याचक मीटिंग में बैठते थे याचना करने के लिए वहाँ कि अंकल आरोप लग रहा है, हमको छोड़ दीजिएगा, हमको बचा लीजिएगा, यही के लिए जाते थे। अरे समीक्षा बैठक का मतलब होता है <coughs> सरकार अपने कार्यक्रम की समीक्षा करती है, और उनको नहीं पता है, उनको माँ पिताजी, उनके पिताजी सब काम किए होंगे, माँ तो खैर बहुत कम दिन मुख्यमंत्री रही, उन, उनको नहीं अनुभव होगा उसका, तो पिताजी से पूछ लें, अभी स्वस्थ हैं वो।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ जनता दल यूनाइटेड के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar. जिस तरीके से कल आरोप लगा है लेशी सिंह को लेकर, तो उन्होंने कहा है कि जांच निष्पक्ष तरीके से होगी। साथ ही साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल बैठक करने वाले हैं, शराबबंदी को लेकर जो है वो समीक्षा बैठक होगी। अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिरकार जब बैठक होती है तो क्या कुछ निर्णय निकलकर सामने आता है। लेकिन फिलहाल जो भी अपडेट है वो हम आप तक पहुँचाएंगे News4Nation के साथ। नमस्कार।